अस्सलाम वालेकुम, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बकरा ईद स्पेशल कच्चे कीमे के chatkhara kabab ki recipe जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं, तो एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं हमने इस रेसिपी को कैसे बनाया। Chatkara kabab बनाने के लिए हमने यहाँ पर 500 ग्राम कीमा ले लिया है। कीमे को आप दो बार मशीन में निकलवा लें, एकदम बारीक कीमा होना चाहिए और 20% आप इसमें फैट डलवा लें, इससे कीमे हमारे kabab हमारे परफेक्ट बनेंगे और कीमे में पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। अब हरा मसाला तैयार करेंगे तो यहाँ पर मैं Agaro का hand blender with chopper use कर रही हूँ मसाला पीसने के लिए। तो एक बड़े साइज़ का प्याज लिया है, वो ऐड कर देंगे और चार हरी मिर्च ऐड कर देनी है, एक मुट्ठी हरे धनिया, दो ब्रेड स्लाइसेस। इससे कबाबों में बाइंडिंग आ जाएगी और kabab और भी ज़्यादा टेस्टी बन जाएंगे और इसकी क्वांटिटी भी बढ़ जाती है। तो देखिए हमने ये सभी चीज़ें मिक्स कर ली हैं। अब इनको एकदम फाइन सा पीस लेना है। तो ये चॉपर कुछ ही सेकंडों में आपका जो मसाला है उसको पीस कर तैयार कर देता है, बहुत ज़्यादा एफर्ट्स नहीं लगाने पड़ते। तो अगर आप इस चॉपर को बाय करना चाहते हैं, यानी ख़रीदना चाहते हैं, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब देखिए मसाला हमारा रेडी हो चुका है। ये देखिए एकदम फाइन सा तैयार हुआ है। अब इसको कीमे में ऐड कर देना है। अब इसमें ऐड करना है वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, कुछ पाउडर मसाले। तो यहाँ पर वन टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च या फिर चिली फ्लेक्स, वन टेबल स्पून कुटा हुआ धनिया, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून काली मिर्च पाउडर, वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर और वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर, वन टीस्पून चाट मसाला पाउडर। तो ये पाउडर मसाले चले जाएंगे और वन टीस्पून नमक ऐड करेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही ऐड कीजिएगा, कम या ज़्यादा जैसा भी आप खाना पसंद करते हो। अब यहाँ पर देखिए हमने पिपली ले ली है, इस तरह की होती हैं, ये आपको मार्केट में अवेलेबल ईजिली अवेलेबल हो जाएंगी। एक पीस का हमने पाउडर बना कर डालना है, सिर्फ एक का। तो ये कबाबों में बहुत अच्छा फ्लेवर देती हैं। ये देखिए हमने पाउडर बना लिया, ये ऐड कर लिया। अब एक लेमन जूस ऐड कर देना है। अब इसमें एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट डालेंगे, वन फोर टी स्पून मीठा सोडा। इससे kabab हमारे एकदम सॉफ्ट, मॉइस्ट और जूसी बनेंगे, तो ज़रूर डालिएगा। और अच्छे से इसकी मिक्सिंग कर लेंगे। पाँच से छः मिनट बहुत अच्छे से इसको मिक्स कर लीजिएगा। देखिए कीमा अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है और देखिए कीमे की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, क्योंकि कीमे में बिल्कुल भी पानी नहीं था। अब इसके kabab तैयार करेंगे। Kabab आप जैसे शेप के चाहें वैसे बना सकते हैं। यहाँ पर मैं गोल शेप के बना रही हूँ। अगर आपने अभी तक INSTAGRAM या फिर FACEBOOK पर फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाइए फॉलो कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब kabab हमारे रेडी हो चुके हैं। यहाँ पर मैंने देखिए ऊपर से थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और कुटा हुआ धनिया लगा दिया है। ये थोड़े से प्रेजेंटेबल लगते हैं और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो अगर आप पसंद नहीं करते तो आप स्किप भी कर सकते हैं, सादा ऐसे ही kabab बना सकते हैं। तो अब इनको करना है मैं फ्राई। तो देखिए एक पैन रख लिया है, यहाँ पर ऑयल ऐड कर लेंगे। ऑयल की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, क्योंकि हमें इसको फ्राई करना है। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है, फ्लेम को अब हम लो कर देंगे क्योंकि वो ऑलरेडी हीटेड है ऑयल। अब देखिए इसमें kabab ऐड कर देंगे।
और एक साइड से तीन से चार मिनट लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे और दूसरी साइड से फिर चेंज कर देंगे। ये देखिए अच्छा कलर आ गया है। चार से पाँच मिनट दूसरी साइड से उलट पुलट कर कर मतलब अच्छे से सेक लीजिए दस मिनट तक, ताकि इसमें अंदर से भी कच्चे ना रहें। ये देखिए kabab हमारे एकदम फ्राई हो चुके हैं और देखिए एकदम फूले फूले बने हैं, अंदर से एकदम सॉफ्ट हैं, क्योंकि हमने इसमें मीठा सोडा ऐड किया था। अब ये kabab रेडी हो गए थे तो यहाँ पर हमने एक दूसरा पैन लिया है, टू टेबल स्पून बटर ऐड कर दिया है। बटर को हम यहाँ पर मेल्ट कर लेंगे और अब इसमें ऐड करेंगे एक बड़े साइज़ का प्याज, इसको हमने रिंग्स में कट कर लिया है। चार हरी मिर्च, आप चाहें कट कर कर भी हरी मिर्च ऐड कर सकते हैं। इनको हल्का सा टॉस करेंगे, ये देखिए इस तरह से। और अब इसमें ऐड कर देना है हमने kabab जो बनाकर रखे हुए हैं। और अब इसमें ऐड करेंगे हम दो से तीन टमाटर ले लिए थे, जिसको हमने चार पीसेस में कट कर लिया है, इनके बीज निकाल दिए हैं। One teaspoon chaat masala powder add कर देंगे। और अब इसमें ऐड करेंगे एक लेमन जूस और थोड़ी सी चिली फ्लेक्स। अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने लेमन जूस भी ऐड कर लेना है। बस एक से दो मिनट आप इसको इस तरह से टॉस कर लीजिए फ्लेम पर। अब देखिए गैस को हम बंद कर देंगे और इनको सर्व कर लेंगे। आप चाहे इसमें स्मोक भी लगा सकते हैं अगर तंदूरी फ्लेवर चाहते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर मैं आपको तोड़कर दिखाना चाहूँगी, kabab एकदम मॉइस्ट, सॉफ्ट और जूसी बना, अंदर से भी पका हुआ है, बिल्कुल बिल्कुल भी कच्चा नहीं है, क्योंकि हमने मीठा सोडा ऐड किया था, उससे ये kabab बहुत ज़्यादा टेस्टी बने हैं। तो आप इसको ग्रीन चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। इसकी रेसिपी मेरे चैनल पर अपलोड है, जो मटन चॉप्स आपके साथ शेयर की थी उसमें ये रेसिपी शेयर की है चटनी की, तो आप देख सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाअल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।